श्री लक्ष्मी देव्यै नमः। नमस्कार दोस्तों, आप सभी को दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दीपावली पर आप किस प्रकार से लक्ष्मी कलश की स्थापना करें, इस कलश की स्थापना आप, आप किसी भी लक्ष्मी पूजन में कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले एक चौकी लगाई जाती है। उत्तर दिशा को माता महालक्ष्मी की, कुबेर जी की दिशा माना जाता है, तो उत्तर दिशा में आप इस चौकी को लगाइएगा, यानी कि पूजा करने वाले का जो मुख है वो उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। तो देखिए, लक्ष्मी जी को कमल अत्यधिक प्रिय होता है। तो देखिए, यहाँ पर हम अष्टदल कमल बनाएंगे। तो हो सके तो आप पीले रंग के चावल का प्रयोग करिए, जो कलरफुल चावल होते हैं ना, कल कलर कर लेते हैं चावल को, उस तरीके से आप अष्टदल कमल बनाइए। नहीं तो सफ़ेद चावल है तो आप उनको, आप उन पर हल्दी ज़रूर आप डाल लीजिएगा। तो चावल एकदम साबुत होने चाहिए। इस तरीके से हम अष्टदल कमल बना लेते हैं। तो सदैव जो कलश की स्थापना की जाती है वो देवी देवताओं के दाहिनी तरफ हमें करनी होती है। तो देखिए, हमने अष्टदल कमल बना लिया है। यहाँ पर हम कलश लेंगे और रोली हमने इस तरीके से घोली है। तो उसके ऊपर हम देखिए स्वास्तिक बनाएंगे। स्वास्तिक हमें संपूर्ण बनाना है। अब यहाँ पर कलश की स्थापना में आप कलश देखिए सोने का, चांदी का, पीतल का, तांबे का या फिर मिट्टी का भी आप कलश ले सकते हैं। लेकिन माता लक्ष्मी का जो पूजन होता है ना, वो वैभवशाली पूजन होता है। तो कोशिश करके आप उत्तम से उत्तम कलश लेने की कोशिश करिएगा, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। बहुत ही ज़्यादा स्वच्छता के साथ में और बहुत ही ज़्यादा शुचिता के साथ में हमें लक्ष्मी माँ का पूजन करना चाहिए। और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न चित्त होकर के हमें ये कलश की स्थापना करनी है और माता महालक्ष्मी का ध्यान करते हुए कलश की हमें स्थापना करनी होती है। तो जो भी आपके समर्थ हो उसके अनुसार आप कलश ले सकते हैं। देखिए, कोशिश करके आपको यहाँ पर स्टील का कलश नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो लोहे जैसा ही होता है, स्टील भी उसका परिशोधित रूप होता है। अगर कोई ऑप्शन नहीं है तो मजबूरी में आप ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करके आप पीतल का, तांबे का या फिर मिट्टी का कलश ही लें। तो इस तरीके से देखिए हमने स्वास्तिक बना लिया है और कलश के कंठ में हम इस प्रकार से मौली बांध लेंगे, जैसे कि हम हर कलश स्थापना में करते हैं। इस कलश में थोड़ा सा अंतर होता है, सामग्री में थोड़ा सा अंतर होता है। श्री कलश जब हम बनाते हैं, यानी कि माता महालक्ष्मी का जो कलश बनाते हैं, तो हमने यहाँ पर देखिए अष्टदल कमल के ऊपर में स्थापित कर दिया। उसके बाद में हम थोड़ा सा गंगाजल इसमें डालेंगे। सर्वप्रथम गंगाजल डाला जाता है, उसके बाद में कंठ तक हम इसमें शुद्ध जल इसमें डाल देंगे। और बहुत ही प्रसन्न चित्त होकर के हमें कलश की स्थापना करनी है माता महालक्ष्मी का ध्यान करते हुए। इसके बाद में देखिए हमें हमें इसमें क्या क्या डालना है। यहाँ पर देखिए लौंग, इलायची, सिक्का, सुपारी, ये तो हम हर किसी में डालते हैं, हल्दी की गांठ ये तो हम हर किसी में डालते हैं। इसमें हम विशेष रूप से कमलगट्टा डालना है, एक कौड़ी डालनी है और एक गोमती चक्र हमें इसमें डालना है। आप चाहे तो इसमें सात प्रकार की जो मिट्टी आती है ना, वो भी आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर पुष्प डाल देंगे, कोई भी लाल पुष्प हो वो यहाँ पर डाल देंगे।
और यहाँ पर देखिए एक एक करके हम श्री लक्ष्मी देव्यै नमः एक एक करके इस तरीके से हम सारी चीज़ों को इसमें डालते जाएंगे और माता महालक्ष्मी का कोई भी मंत्र आप यहाँ पर बोलते जाएंगे इस प्रकार से देखिए। और सर्व औषधि भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, थोड़े से अक्षर डाल दीजिए और यहाँ पर एक पान भी आप छोटा सा इसमें डाल सकते हैं। तो इस तरीके से हमें ये सारी सामग्री लक्ष्मी कलश में डालनी होती है और उसके बाद में पंच पल्लव आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आम के या अशोक के या फिर पान के पत्ते आप ले सकते हैं। और अगर आप अष्टदल कमल नहीं बना रहे हैं तो आप यहाँ पर सप्तधान भी डाल रख सकते हैं। कलश के नीचे आप सप्तधान रख सकते हैं, सात प्रकार के अनाज रख सकते हैं। इस कलश में सात प्रकार की मिट्टी भी डाली जाती है जो कि पूजा सामग्री शॉप पर आपको मिल जाएगी। तो देखिए हमने टीका लगा करके यहाँ पर आम के पत्ते अच्छी प्रकार से लगा दिए कलश में। उसके ऊपर एक पूर्ण पात्र रखा जाता है, किसी भी प्लेट में आप अक्षत रख करके रख दीजिए कलश के ऊपर। और उसके बाद में देखिए एक नारियल के ऊपर आप चुन्नी लगा लीजिए, कलावा लपेट लीजिए और उसको इस तरीके से रोली से चंदन से हम टीका करेंगे, अक्षत अर्पित करेंगे। और नारियल का जो मुख है वो आप पूजा करने वाले की ओर अपनी तरफ रखें। और आप चाहें तो देखिए ऊपर की ओर भी कहीं कहीं पर किया जाता है नारियल का मुख, आप चाहें तो अपनी तरफ कर सकते हैं या फिर ऊपर भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए नारियल को हम यहाँ पर रख देते हैं। तो ये होता है लक्ष्मी कलश की स्थापना की जाती है दीपावली की रात में। तो देखिए ये जो पूजन है ये प्रदोष काल में किया जाता है। अब आप चाहें तो इस कलश की स्थापना आप पूरे पाँच दिन के लिए कर सकते हैं, क्योंकि दीपावली का जो पर्व होता है पूरे पाँच दिन के लिए होता है। तो आप चाहें तो धनतेरस वाले दिन से आप इस कलश की स्थापना कर सकते हैं और भाई दूज की शाम को इसका विसर्जन कर सकते हैं। नहीं तो दीपावली की शाम को तो आपको इस कलश की स्थापना अवश्य रूप से करनी चाहिए और अगले दिन आप इस कलश का विसर्जन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो यदि थोड़ा भी ज्ञानवर्धक लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में लक्ष्मी मैया की जय आप अवश्य लिखें। दोस्तों मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय लक्ष्मी मैया।